हेलो एवरिवन कैसे हो आप सब लोग इस वीडियो में हम इंपोर्टेंट देजन्ट थीम्स डिसकस करने वाले हैं SSC CGL 2019 and SSC CHSL 2019 के लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि इस पर questions पूछे जाते हैं और जनरली यह देखा गया कि पिछले 4-5 महीने में कुछ भी पूछा जाता है डेजन्ट थीम्स से लेटेड तो हम सारी चीज़े कवर करेंगे अक्तूबर से लेके फैबरी तक के हम सारे डेजन्ट थीम्स देख लेंगे जो जो important है वैसे तो हर रोज कुछ न कुछ होता रहता है नया डे होता है नया थीम होता है तो वो साही चीज़े हम नहीं क्याद कर सकते हमारी capacity learning limited होती है तो जो मुझे important लगे हैं मैं वो ही share करूँगा तो अगर आपके सारे sets में मिलाके 5-6 questions डेजन्ट सीम्स के आ रहे हैं तो उन मेंसे यह होगा कि 4-5 questions इसी videos आएंगे एक अधा question ऐसा भी हो सकता जो इससे भार चला जाए ठीक है बट यह है कि हम कितना याद करेंगे रोजी कुछ न कुछ होता है तो अब 4 महीने की बात करेंगे अगर हम 4 महीने की ही cover कर रहे हैं तो 4 महीने में आपके तीमें 120 दिन हो गए 120 में से लगबग 90 दिन कुछ न कुछ होता है कोई न कोई day या theme होती है तो हम वहां तक नहीं जा सकते हैं तो हम बहुत limited चीज़े पढ़ेंगे जो आप exam में यूज कर पाओ जिस पर बार बार question पूछे जाते हैं तो पूरी वीडियो को starting से लेकर end तक देखना PDF टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगी तो टेलिग्राम चैनल आप जोइन कर सकते हो किलियर हो गई यह चीज आगे भड़ते हैं सबसे पहले 5 October की बात करेंगे 5 October को बनाया जाता है World Teachers Day और इसकी जो इस बार theme थी वो थी Young Teachers the Future of the Profession टेक है जो हमारे इंडिया में Teachers Day हम बनाते हैं वो 5 September को बनाते हैं लेकिन जो actually में World Teachers Day होता है वो होता है 5 October को theme क्या थी Young Teachers the Future of the Profession 7 October की बात करें World Habitat Day बनाया जाता है इसकी theme थी Frontier Technologies as an Innovation Tool to Transform Based to Wealth 11 October की बात करें International Day of the Girl Child बनाया जाता है और इसकी theme थी Girl Force Unescripted and Unstoppable आगे भड़ते हैं 16 October की बात करें तो World Food Day बनाया जाता है और इसकी theme थी Our Actions are Our Future 17 October की बात करें International Day for the Redication of Poverty इसकी theme की बात करें Acting together to empower children their families and communities to end poverty आगे बढ़ते हैं 20 October की बात करते हैं World Statistics Day 20 October को क्या बनाया जाता है World Statistics Day बनाया जाता है और इसकी theme थी Better Data, Better Lives अब जैसे जैसे आप क्या करोगी इसे पूरी वीडियो को पूरा देखने से अच्छा है आप साथ के साथ जैसे मैं पढ़ता जा रहा हूं आर फ्यूचर 24 अक्तूबर को एक ओड़ी होता है World Polio Day ठेक है इसकी theme में जैसे नहीं मिली शायद कोई theme नहीं थी इस पार पक्का नहीं कह सकता ठेक हम जैसे नेट में नहीं मिली 31st October की बात करें तो National Unity Day मनाया जाता है और इसे हम राष्टी एकता दीवस भी कहते हैं और यह किसलिए बनाया जाता है यहाँ पे इस दिन जनम दिन होता है सरदार वल्ला भाई पटेल का ठीक है उनके 144th birth anniversary हुई तीस बार 2019 में जिसने Iron Man of India भी कहा जाता है ठीक है तो हिस्ट्री में कुशन आ जाता है कि Iron Man of India किसे कहा गया था सरदार वल्ला भाई पटेल को कहा किया था राष्ट्य एकता दिवस उनके जिनम दिन को हम बनाते हैं National United Day कब होता है वो 31 October को होता है के लिए आगे बढ़ते हैं 7th November की बात करें National Cancer Awareness Day बनाया जाता है इसकी थीम थी टू स्ट्रेस अपॉन दी अर्ली डिटेक्शन एंड क्योर ऑफ कैंसर ठेक है यह पूछा Foundation Day बनाया गया था और आपको Foundation Day सभी के याद रखने होते हैं जो भी particular day के आते रहता है इस पर question 2018 में पूछा गया थे Foundation Day पर ठीक है शायद उस टाइम पे I am not 100% sure बिहार का या किसी ऐसे ही पूछा गया था 11th November की बात करें तो World Science Day for Peace and Development ठीक है और इसकी theme थी आपकी Open Science Leaving No One Behind आ National Education Day मनाया जाता है celebrate the birth anniversary of India's first education minister freedom fighter scholar and eminent educationist Molana Abdul Kalam Ajad ठीक है Molana Abdul Kalam Ajad की birth anniversary को celebrate करने के लिए National Education Day बनाया जाता है यह theme नहीं थी मतलब यह importance is day की ठीक है उनकी birth anniversary के लिए National Education Day हम बनाते हैं 12th October की बात करें तो Public Service Broadcasting Day है ठीक है यह क्यों मनाते हैं to commemorate first and only visit of Bapu to all India radio के बाद 12th November को एक और day होता है World Neumonia Day जिसकी theme थी healthy lungs for all अब हम आगे बढ़ने से पहले कुछ चीज़े पिताता हूँ अल्रेडी बहुत सारी वीडियो आ चुकी है books and authors के related पूरी वीडियो आ चुकी है जिसमें जितनी भी important books and authors पूरे साल भर के रहे हैं और awards books related मिले हैं वो सारे हमने डिसकस करें हैं ठीक है Nobel Prize winners की video IV है Top 50 appointments 2019 की video IV है इंडिया इंडिया इंडिफरेंट इंडिस की video IV है अब तक की important awards and owners की video IV है जिसमें Galantry Awards वीरता पूरुसकार और civilian awards हमने डिसकस किये थे साथ यसाथ military exercises की भी वीडियो आ चुकी है ठीक है तो यह सारी वीडियो आपको कहा मिलेंगी description box में एक playlist मिलेगे आपको important current affairs करके वहाँ से आप यह सारी वीडियो जेख सकते हो और भी वीडियो आई भी है जैसे GI Tech के ओपर भी आई भी है और भी यह वीडियो भी उसी playlist में अट हो जाएगी तो सारे वीडियो जो आपके एक साथ मिल जाएगी pdf आपको telegram channel पे मिल जो इंपोर्टेंट ओसकर के prizes मिले थे इस बार तो गुवाली वीडियो भी मिलेगी तो वहाँ से देख सकते हो एक प्लेइलिस्ट है जिसमें क्वांट की बहुत सारी वीडियो जहें बहुत सारी लेक्चर समने पूरे-पूरे पड़े हैं बहुत सारी चीज़ आप देख सकते हो ठेक है सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो बैल आइकन को भी दबाद लो 12 नवमबर की बात करें 5 50th birthday of गुरु नानक देव ठीक है 14 नवमबर की बात करें तो Children's Day बनाया जाता है जवालाल नहरुजी का जनम दिन होता है इस दिन तो इसलिए बनाया है यह और आगे बढ़ते हैं 14 November को एक ओर डे होता है World Diabetes Day इसकी थीम किया थी Family and Diabetes यह याद रख लेना 14 November को World Diabetes Day भी होता है यह पूछा जा सकता है ठीक है तो यहां पर दो दिन होते हैं 14 November को Children's Day होता है और World Diabetes Day होता है 16 November की बात करें International Day for Tolerance है और इसकी थीम थी to promote the tolerance and non-violence 16 November को एक ओर डे होता है National Press Day this is important National Press Day पुछा जा सकता है to commemorate the establishment of the Press Council of India ठीक आगे बढ़ते हैं 17 November National Epilepsy Day के awareness generate करने के लिए डिसीज की यह डे मनाया जाता है 19 November की बात करें World Toilet Day यह किसले मना जाता है to tackle the Global Sanitation Crisis 25 November की बात करें International Day for the Elimination of violence against women this is important 25th November National International Day for the Elimination of violence against women और इसकी थीम क्याती हो और इंज दी World Generation Equality stands against Trump ठीक है यह वाला याद रखना 25th November का यह नहीं भूलना यह आपके एक्जाम में पूछा जा सकता है आगे बढ़ते हैं 26 November की बात करें Constitution Day मनाया जाता है 1st December की बात करें World AIDS Day मनाया जाता है और इसकी थीम के दिस बार Communities make the difference 3rd December की बात करें International Day of Persons with Disabilities और promoting the participation of persons with disabilities with their leadership taking action on the 2030 development agenda यह इसकी थीम रही आगे बढ़ते हैं 4 December की बात करें Indian Navy Day मनाया जाता है Indian Navy silent strong and swift 5 December की बात करें International Volunteer Day मनाया जाता है Volunteer for an inclusive future यह इसकी धीम थी 5th December की बात करें तो World Soil Day भी मनाया जाता है Stop Soil Erosion, Save Our Future यह इसकी थीम थी 10 December की बात करें World Human Rights Day मनाया जाता है और इसकी थीम थी Youth Standing Up for Human Rights ठीक है यह वाला याद रखने 10 December वाला important है World Human Rights Day Youth Standing Up for Human Rights 12 December की बात करें International Universal Health Coverage Day और इसकी जो थीम थी इस बार वो थी Keep the Promise आगे बढ़ते हैं 24 December की बात करें National Consumer Day मनाया जाता है Alternate Consumer Grievance और Dispute Redressal यह इसकी थीम रही 25 December की बात करें Good Governance Day मनाया जाता है और यह किसलिए मनाया जाता है तो ओनर प्राइम मिनिस्टर वाजपाई बाय फॉस्टरिंग अवेरनेस अमंग इंडियन पीपल ओफ अकॉंटिबिल्टी इन गॉवर्मेंट ठीक है बस आपको इतना याद रखना है 25 December को गुड गॉवर्नस डे मनाया जाता है ठीक है 9th January की बात करें तो प्रवासी भारतिय दीवस मनाया जाता है to mark the contribution of the overseas Indian community in the development of India ठीक है जो इंडिया से भार इंडियन लोग रहते हैं उनको contribution जताने के लिए इंडिया में ये डे मनाया जाता है प्रवासी भारतिय दीवस ठीक है इसे याद रखना है उसके बाद 12th January क कि बात करें तो National Youth Day मनाया जाता है to make sure that the students across the country can be encouraged to learn about life, the ideas and philosophy of Swami Vihakarnand and apply them in their lives ठीक है इसलिए मनाया जाता है 24th January की बात करें 24th January को International Day of Education मनाया जाता है Learning for People, Planet, Prosperity and Peace ये इसकी थीम रही 24th January को एक ओर डे होता है National Girl Child Day 25th January को एक ओर डे होता है National Tourism Day to raise awareness about the importance of tourism for the country's economy ठीक है ये इसका एम था 25th January की बात करें National Water Day मनाया जाता है Electoral Literacy for Stronger Democracy ये इसकी थीम थी 26th January की बात करें भारत पर्व 2020 ठीक है इसकी थीम थी एक भारत सिर्ष्ट भारत and celebrating 150th years of महत्मा गांधी 30th January की बात करें तो Martius Day मनाया जाता है ठीक है आपको पता है इस दिन महत्मा गांधी जी की हत्या हो गई थी तो जो उनके sacrifices हैं उसे याद रखने के लिए डे बनाया जाता है 30th January को एक ओर डे होता है World Leprosity Day ठीक है ये बूछा जाता है आपकी एक जाम में World Leprosity Day के बारे मे और इसकी थीम थी Leprosy Agent What You Think आगे बढ़ते हैं 2 February की बात करें World Wetlands Day मनाया जाता है और इसकी थीम थी इस बार Wetlands and Biodiversity 4th Fab को World Cancer Day बनाया जाता है इस बार इसकी थीम थी I am and I will 10th Fab के बात करें तो World Places Day बनाया जाता है और 11th Fab के बात करें तो International Day of Women and Girls in Science और इस बार इसकी थीम थी Investment in Women and Girls in Science for Inclusive Green Growth ठीक है इससे आगे आपके एक्जाम में पूछने की चांसिस नहीं है SSC, CGL और CHSL एक्जामनेशन में ठीक है so that's it इस वीडियो में मैं आपसे लेता हूँ और उमीद करता हूँ इस वीडियो से कुछ नहीं कुछ आपको सीखने को मिलेगा और चांसिस हैं किसमें से कोई क्वेश्चन आपके घ्जाम में देखने को मिले अगर डेजन से पूछे गए तो बाई बाई टेक क्यार आपका दिन शुब हो जाएं